हाँ तो पुष्पा के teaser का इतना लंबा इंतजार खत्म हुआ और फाइनली हमें Pushpa 2 का teaser देखने को मिला। लेकिन गाइस इतना इंतजार करने के बाद भी सिर्फ एक मिनट का teaser, ये तो हमारे साथ बहुत ज़्यादा ज्यादती हो गई ना। इसको teaser की जगह ग्लिम्स ज़्यादा बोलना चाहिए, क्योंकि इसमें केवल सिर्फ alluarjun को ही दिखाया गया है, जो भी एक भी डायलॉग नहीं बोलते इसमें। ना तो इसमें रश्मिका मंदाना का कुछ भी बताया है, ना ही इसमें फहाद फाजिल को दिखाया गया है। मतलब पुष्पा के अपडेट्स के बारे में इसके पोस्टर्स के अलावा जो कुछ भी अपडेट मिला था वो हमको एग्जैक्टली एक साल पहले वेयर इज द पुष्पा के teaser में मिला था। हाँ, उसको भी teaser नहीं बोल सकते कि, लेकिन क्या करे, वो सवा तीन मिनट का तो था। जिसने भी पुष्पा के teaser के लिए इतनी ज्यादा हाइप बनाई थी उसको कम से कम ये तो सोचना चाहिए था कि ऑडियंस की एक्सपेक्टेशन पे तो खरा उतरा जाए। आप ही मुझे बताओ, क्या मैं गलत बोल रहा हूँ? आपने इससे ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं लगा रखी थी क्या इस teaser से? क्या आपकी एक्सपेक्टेशन कंप्लीट हो गई है क्या? और गाइज Pushpa 2 का जो बजट है वो 500 करोड़ रुपए बता रहे हैं गूगल पे। और आपको एक फन फैक्ट बता देता हूं कि Pushpa 1 का जो बजट था वो 250 करोड़ रुपए था और जो उसने कमाई की थी वर्ल्ड वाइड में वो लगभग 375 करोड़ रुपए की कमाई की थी। आप सोच सकते हो कि इसके क्रिएटर्स को, मतलब जो इसके प्रोड्यूसर्स हैं और जो डायरेक्टर्स हैं, उनको इस फिल्म पे कितना ज़्यादा फेथ है, क्योंकि Pushpa 1 ने 375 करोड़ रुपए की कमाई की थी गाइज, और आप सोच सकते हो कि इसका बजट 500 करोड़ रुपए है, ऑलमोस्ट 125 करोड़ रुपए ज़्यादा। मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ कि उनके क्रिएटर्स ने बहुत ज़्यादा रिस्क लिया है इस प्रोजेक्ट को बनाने में। और रिस्क की बात हो रही है तो मैं आपको ये बता दूं कि ये 15 अगस्त को आने वाली है। इसी teaser में इन्होंने कंफर्म कर दिया है डेट। लेकिन गाइज उसी दिन एक हिंदी बहुत बड़ी फिल्म सिंघम 3 भी आ रही है, जिसका भी मार्केट बहुत बड़ा है, क्योंकि सिंघम 1 और सिंघम 2 लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी और वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल भी फ्रेंचाइज का पार्ट है। अगर गाइज आपको कमज़ोर लग रही है सिंघम 3 तो मैं इसकी कास्ट बता देता हूँ। अजय देवगन, अक्षय कुमार, रणवीर सिंह, टाइगर श्रॉफ, करीना कपूर खान, दीपिका पादुकोण और भी बहुत सारे एक्टर्स हैं इसमें। तो गाइज ये खतरा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि Pushpa 1 ने जो 106 करोड़ रुपए कमाए थे वो हिंदी बेल्ट से कमाए थे और वो टोटल कलेक्शन का ऑलमोस्ट 35% हिस्सा होता है। और एक फन फैक्ट बताऊं मैं आपको, तो साउथ की जितनी भी बड़ी हिट फिल्में हुई है वो हिट इसीलिए हुई है क्योंकि उन्होंने हिंदी बेल्ट में कमाई की है। चाहे आप बाहुबली 2 को देख लो, के जी एफ 2 को देख लो, यहाँ तक कि पुष्पा देख लो और बाकी जितनी भी साउथ की बहुत बड़ी हिट फिल्में हुई है उन्होंने हिंदी मार्केट में बहुत ज़्यादा पैसा कमाया है। और अगर वो एक हिंदी की इतनी बड़ी फिल्म से टकराएगी तो गाइस बिल्कुल क्लेश तो होगा और नुकसान दोनों तरफ होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ पुष्पा को होगा, सिंघम को भी नुकसान होने वाला है। लेकिन गाइस पुष्पा वालों ने तो कंफर्म कर दिया है कि वो चाहे कुछ भी हो जाए 15 तारीख को ही आएंगे। लेकिन गाइस अभी तक सिंघम वालों का बिल्कुल कंफर्मेशन नहीं आया है कि क्या वो पोस्टपोन करने वाले हैं या उसी तारीख को आने वाले हैं। बाकी इस teaser के बारे में बात करूँ तो इस teaser को सिर्फ alluarjun के स्टाइल और स्वैग के ऊपर बेचा जा रहा है, जो कि ठीक है, लेकिन मुझे इस teaser से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस थी। लेकिन कोई बात नहीं, उन्होंने नहीं दिखाया तो ट्रेलर में दिखा देंगे। आप मुझे बताओ कि आप अगर ये दोनों फिल्में क्लैश होती है, सिंघम 3 और पुष्पा द रूल, तो आप कौन सी फिल्म देखने जाओगे और क्या इन दोनों में से एक मूवी पोस्टपोन भी हो सकती है? और गाइज मेरा सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर सिंघम 3 के साथ ये क्लैश होती है पुष्पा द रूल, तो मुझे नहीं लगता कि ये एक हज़ार करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पार कर पाएगी। ये मेरी बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। आपका क्या सोचना है इस बारे में आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। बाय।